हदीस पर मैं कभी डिबेट नहीं करता, क्योंकि हदीस में अभी मुसलमान खुद आपस में अभी डिबेट कर रहे हैं। और
क्या?
और कुरान ही हदीस है, कुरान की आयत है इल्ला वहयू।
आप हदीसों को नहीं मानते? आप हदीसों को नहीं मानते? नहीं नहीं, आप हदीसों को नहीं मानते।
अरे आप मेरी बात तो सुनिए, कुरान ही हदीस भी है।
कुरान से नमाज का तरीका बता दे मौलाना।
अब हो गए सवाल, अब मैं बोलूं, अब अब मैं बोलूं आगे।
नहीं, मैं पूछ रही हूँ, मेरे को कंफ्यूजन हो गया कि आप हदीस को मानते हैं कि नहीं। एक सेकंड, जैसे आपने इतना लंबा टाइम लिया, मैं आपसे पूछ रही हूँ आप हदीस को मानते हैं या नहीं?
कुरान
फिर मैं उसी टॉपिक पे बात करूंगी ना। अगर आप हदीस को नहीं मानते हैं तो फिर मैं सिर्फ नहीं नहीं, आप मुझे हाँ या ना बता दीजिए।
मैं जो कह रहा हूं उसको आप सुनिए ना।
अगर हदीस मानते हैं हाँ, अगर हदीस नहीं मानते तो ना।
कुरान की एक कुरान की एक आयत है,
हदीस मानते हैं तो हाँ, हदीस नहीं। सुनिए ना हाफिज
बस हवा निकल गई।
कुरान की एक आयत है इल्ला वहयु यूहा।
गुलाम सरवर साहब, मैं हाथ जोड़कर विनती कर रही हूँ आपसे कि चलिए, मैं आपसे कह रही हूँ कि अगर आप हदीस नहीं मानते हैं तो मैं साहिल को बोलूंगी कि वो हदीस का रेफरेंस ना दें, डिबेट सिर्फ।
कुरा, कुरान ही हदीस है।
ठीक है, कुरान ही हदीस है, ठीक है, सॉरी,
कुरान कुरान की जितनी आयत है वो नबी ने ही तो अपनी जुबान से कही है।
नमाज का तरीका कुरान से बता दे।
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
हम्म
अच्छा, कुरान और हदीस एक ही चीज है, आप ये कह रहे हैं, ठीक है, सॉरी मुझे नहीं पता इसलिए मैं क्लैरिटी चाहती हूँ।
जी,
जी आगे बोलिए।
एक ही है ही।
जी
बाद के बाद के अरसे में अब तक लोग लिख रहे हैं, लिखने दीजिए लिखने वालों को, किताबें तो
ठीक, ठीक है सर, ठीक है, बिल्कुल
आप मानते या नहीं मानते?
लिखी जाएंगी क़यामत तक।
आप हदीसों को मानते या नहीं मानते?
ठीक है सर, ठीक है।
बुखारी को मानते या नहीं मानते?
क्या चीज है?
मुस्लिम को मानते या नहीं मानते?
अरे मैं क्या मानता हूं,
उसी पे तो बहस होनी है ना कि आप क्या मानते हैं।
अरे मैं क्या मानता हूं ये आप छोड़ो, आप सवाल क्या जानना चाहते हो वो बताओ।
अगर हदीसों को मानते हैं तो हम हदीसों से हवाला देंगे, अगर सिर्फ कुरान को मानते हो तो कुरान का हवाला देंगे।
आपने सवाल क्या किया वो बताओ, और कोट हदीस को कोट नहीं करना है। हदीस में हदीस में अभी डिबेट्स चल रहे हैं, ज़ईफ, कवी, रावी रावी, रवायत, तो कुरान है जिसमें डिबेट नहीं है, तो कुरान से हम बात करते हैं।
क्यों नहीं करना है? आपकी जो खतना हुई है वो कुरान से बता दीजिए कहाँ पे खतना करने का जिक्र है। मुसलमान जो खतना करते हैं उसमें आपकी भी खतना हुई है, तो वो हदीसों से बता दे, कुरान से बता दे कि कहाँ कुरान खतना करने का जिक्र करता है। तो ये फिर बच्चों पे जुल्म क्यों? खतना कराने की जो सुन्नत आप लोग फॉलो कर रहे हो, अगर वो कुरान में ही नहीं है तो क्यों जुल्म कर रहे हो लोगों पे?
हम्म
नमाज जो आप पढ़ते हो पांच टाइम की, जरा कुरान से बता दीजिए कि कैसे पढ़ना है नमाज।
नहीं, आप आवाज उठाइए ना, आप आवाज, आप आप आवाज उठाइए, सब सब पता है
नमाज नमाज जो आप पढ़ते हो कुरान से बता दीजिए कि कैसे नमाज पढ़ना है, जोहर की, असर की, ईशा की, फज्र की, कैसे नमाज पढ़ोगे मौलाना? बिना हदीसों के तो कुरान आप तो आपको अम भी नहीं पता चलेगा।
कैसे जैसे पढ़ते हैं वैसे पढ़ेंगे, आप बताइए ना। कुरान में है नहीं, अरे कुरान की आयत नहीं है, फमसहू वुजूहकुम वाइदियकुम, अरे क्या है,
तो बताइए, कुरान से बता दीजिए। ये इस तरीके से नहीं चलेगा कि आज आप लोगों को हदीसों से शर्मिंदगी महसूस हो रही है, इस वजह से आप अपनी जान हदीसों से छुड़ाना चाहते हैं, लेकिन हदीसों के बिना आपकी आप आप
कहां पर शर्मिंदगी महसूस हो रही है? अरे आपको आ, आप किसकी
चलिए सरवर साहब रुकिए एक मिनट।
कुछ भी नहीं कर सकते।
सरवर साहब, पहले मैं साहिल से वो ले लेती हूँ, वो रेफरेंसेस ले लेती हूँ, फिर
कुरान में क्या नहीं तरीका है ये तो बताइए।
एक सेकंड एक सेकंड सरवर साहब सुनिए ना, मैं आपसे ये कह रही हूँ कि पहले मैं साहिल से वो रेफरेंसेस लेती हूँ जिनके मुताबिक वो कह रहे हैं कि Islam जो है वो हिंसा फैलाने वाला, कट्टरपन फैलाने वाला धर्म है, दीन है। साहिल कोई रेफरेंसेस दीजिएगा, अपनी बात मत करिएगा जी।
जी, बिल्कुल बिल्कुल, मैं कुरान हदीस रेफरेंसेस की लाइन लगा दूंगा मौलाना के सामने।
अरे दुनिया जान रही है, दुनिया का फास्ट ग्रोइंग रिलीजियस Islam है।
अरे हजरत, कोरोना भी फास्टेस्ट क्या बोलते हैं उसको, स्प्रेड होने वाला वायरस था, कोरोना भी फास्टेस्ट स्प्रेड होने वाला वायरस था।
हाँ, क्या लगाएंगे आप? फास्ट ग्रोइंग रिलीजियस है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह,
कोई वायरस स्प्रेड हो रहा, कोई चीज, सुनिए मेरी बात सुनिए मौलाना, सुनने की भी हिम्मत रखिए। कोई चीज फास्टेस्ट ग्रो हो रही है तो उसका ये मतलब नहीं कि वो सही है। अपोस्टेसी रेट जो है, अगर आप प्योर रिसर्च देखें, 24% अपोस्टेसी रेट है। गल्फ में, ईरान में लोग धड़ल्ले से Islam छोड़ रहे हैं क्योंकि उन्हें भी वही शर्मिंदगी महसूस हो रही है जो आपको हो रही है हदीसों से।
और सब आपको रिपोर्ट भेज रहे हैं,
और हदीसों के बिना Islam जो है वो कुछ काम का ही नहीं रहता। अभी आपने कहा है, मेरी बातें सुन लीजिए, हवाले ले लीजिए आप। सुनन इब्ने माजा 399, सुनन इब्ने माजा, सुनन इब्ने माजा हदीस नंबर 399।
रिपोर्टें सारी आप तक पहुंच रही हैं। मैं हदीस पर आपसे debate ही नहीं करूंगा। अरे हदीस पर मैं आपसे debate ही नहीं करूंगा।
अरे सुन लीजिए, आप नहीं करिए, लोगों को पता करने, लोगों को पता चलने दीजिए कि क्या-क्या चीजें लिखी हुई है हदीस में।
हदीस कुरान से, कुरान से सिर्फ,
ये लीजिए कुरान का हवाला,
तो आप हदीसें नहीं मानते हैं,
तो आप बताइए ना, फिर मुझे
कुरान,
आप कह रहे हैं कि आप एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, सॉरी सॉरी,
बैठा कर क्या सुना रहे हैं? अरे मैं दस साल पढ़ के आया,
कुरान का हवाला ले लीजिए,
अरे सुनिए ना हफीज गुलाम सरवर साहब, आप ये कह रहे हैं
मुझे क्यों सुना रहे हैं आप?
कुरान का हवाला ले लीजिए, सूरे बय्यिना,
कि आप हदीसें नहीं मानते हैं इसीलिए आप कुरान पर ही, कुरान की आयत को ही सही मानेंगे, राइट?
जी ये लीजिए कुरान का हवाला।
आप हदीस नहीं मानते हैं सरवर साहब, एक मिनट सरवर साहब, आप हदीसें नहीं मानते हैं,
हदीसों पर डिबेट्स नहीं हो सकते हैं,
कुरान पर हो सकते हैं।
अरे खतना क्यों कराते हो मौलाना,
हदीसों पर डिबेट्स इंटरफेथ नहीं होंगे।
नहीं नहीं तो कुरान पर हो सकते हैं।
खतना क्यों कराते हो, खतना क्यों कराते हो, सिर्फ इसका जवाब दे दीजिए,
अरे आप पहले एक सब्जेक्ट तो ले लो, हैं?
चलो एक सब्जेक्ट पे आते हैं। नहीं नहीं उन्हें
खतना क्यों कराते हो?
ए, एक सब आप करा, आपका हुआ था कि नहीं?
कंफ्यूज मत कीजिए साहिल, साहिल उन्हें कंफ्यूज मत कीजिए प्लीज। मैं एक सेकेंड सुनिए ना,
अरे आपका हुआ था, ऐसे भाग गए खतरे के डर से?
मेरा हदीसों के बुनियाद पे हुआ था, हदी, हदीसों के बुनियाद पे हुआ था हजरत,
अरे सुनिए ना,
अच्छा, तो खतरे के डर से भाग गए थे क्या?
आपका भी खतना हदीसों के बुनियाद पे हुआ है, कुरान में कहीं नहीं लिखा है।
अरे सुनिए ना साहब, एक मिनट सरवर साहब, सरवर साहब,
उसी उसी के डर से
ये बच्चों पे जो
अरे
भाग गए क्या?
जुल्म करते हो ना आप लोग खतने की, ये हदीसों कुरान में है ही नहीं।
सरवर साहब मेरी एक मिनट बात सुन लीजिए ना। साहिल, साहिल क्या, एक मिनट साहिल, एक मिनट सरवर साहब, आप मुझे एक बात बताइए, आप कह रहे हैं कि हदीसों का रेफरेंस आप नहीं मानेंगे, राइट? सही कह रही हूं मैं?
ये कश्मकश में पड़ गए हैं कि ये असल में इनके
अरे मैं हदीस पर debate नहीं करूंगा,
वही तो पूछ रही हूं कि अगर आप हदीस का रेफरेंस, अच्छा यानी हदीसें हंड्रेड परसेंट सही हैं, आप ये कह रहे हैं उस पर debate नहीं हो सकती।
कोई कश्मकश की बात नहीं है। मैं सिर्फ कुरान की आयत से आप बताओ।
कम से
अरे मैं एक मिनट में समझ नहीं पा रही हूँ, मुझे थोड़ा समझा दीजिए, आप नाराज मत होइए, मैं इतने प्यार से आपसे बात कर रही हूँ, सुनिए तो सही। मैं आपसे पूछ रही हूँ सरवर साहब, मुझे थोड़ा सा समझा दीजिए ना ताकि मैं debate को उसी हिसाब से ले जाऊं। मैं आपका पूरा सम्मान करती हूँ। सरवर साहब, आप ये कह रहे हैं कि आप हदीस पर debate नहीं करेंगे, इसके दो कारण हो सकते हैं कि आपको हदीस इतनी परफेक्ट लगती है कि उसमें कोई आ, सवाल नहीं उठ सकता, या फिर आप हदीस को नहीं मानते, आप सिर्फ कुरान की आयतों को मानेंगे। आप मुझे क्लैरिटी दे दीजिए ना कौन सी बात सही है, फिर मैं आगे debate को बढ़ाऊंगी।
नहीं नहीं, हदीस हदीस का हमारा मुताला नहीं है।
यदि आप हदीस को नहीं मानते
सिंपल सा क्वेश्चन का आंसर, हदीस पर हमारा
मौलाना कैसे बन गए,
तो आप हदीस, ठीक है, तो हाफिज
हमारा मुताला ही नहीं है। अरे भाई
मौलाना कैसे बन गए,
गुलाम सरवर,
हमारा मुताला नहीं है, मेरी स्टडी नहीं है उस पर ज्यादा।
अच्छा आपकी स्टडी नहीं है, आप हदीस को
तो मौलाना कैसे बन गए?
अरे मैं मौलाना ही हूं ही नहीं।
मानते हैं पर आप, अच्छा मौलाना।
ये तो टीवी वाला मौलाना हूं मैं, मैं हाफिज गुलाम सरवर हूं।
नहीं है।
इतना तुम किस Islam में थे यार, तुमको नहीं पता हाफिज और मौलाना का फर्क तो क्या कि इसराइल से भेजा
सॉरी,
क्यों क्यों?
गया है?
एक मिनट एक मिनट एक मिनट जनाब, ये हाफिज हाफिज इब्ने हजर अल अस्कलानी, मेरी बात सुनिए मौलाना, हाफिज इतना बड़ा मर्तबा है ना जिसका आपको अंदाजा भी नहीं है, आपको आमदा नहीं पता।
हाफिज आलिम नहीं होता है। मैं हाफिज हूं, हाफिज गुलाम सरवर।
हाफिज इब्ने हजर अल अस्कलानी, हाफिज नाम क्यों लगा है? क्योंकि इतने बड़े आलिम थे वो, उनको हदीसें बाकायदा एकदम बायहार्ट थी, तब जाके हाफिज की कैटेगरी मिलती है। ये तो आज की तारीख में जो सिर्फ कुरान रट्टा मार लेना उनको हाफिज कहते हैं, वरना जो असल हाफिज है ना, इमाम बुखारी भी हाफिज है।
नहीं, हमें नहीं याद है हदीसें, हदीसें मुझे नहीं याद है, मैं पढ़ा ही नहीं हूं।
हाँ, तो मसला ये है, लेकिन आप पढ़े नहीं हैं, लेकिन आपका Islam जो है सिर्फ कुरान पे नहीं चलता ना।
ठीक है
लेकिन मैं मौलाना नहीं हूं, ये बात सुन लो।
अभी मैं आपको कुरान, अच्छा ठीक है, चलिए आप मौलाना नहीं,
मैं बीसीओ चैनल में मैं बोल चुका हूं, टीवी, टीवी वाले जबरदस्ती इस्लामिक
ठीक है, हाँ आप हाफिज हैं।
मेरी बात सुन लीजिए,
नहीं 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 ठीक है ठीक है,
स्कॉलर लिखते हैं तो
मैं
मैं मैं
लिखे।
आपको कुरान का हवाला दे देता हूँ।
मैं करेक्ट कर लेती हूँ, मैं करेक्ट कर लेती हूँ भाई, ठीक है। यहाँ पर हाफिज गुलाम सरवर साहब कह रहे हैं वो मौलाना नहीं है, कृपया उनको सिर्फ और सिर्फ हाफिज बोला जाए। और हाफिज जो हैं, हाफिज बनने के लिए, मेरे को दुरुस्त कीजिएगा सरवर साहब, हाफिज बनने के लिए आपको हदीस नहीं पढ़नी होती है, सिर्फ कुरान पढ़नी होती है।
सिर्फ कुरान का रट्टा मारना पड़ता है।
मैं सही हूँ?
हाँ, सिर्फ रट्टा मारना पड़ता, कंठस्थ कर लिया हो गया हाफिज, मायने
अच्छा, जिसको भी कुरान याद
हाँ,
मतलब नहीं।
है वो हाफिज हो गया, चाहे उसका मतलब समझा कि नहीं समझा।
यस, मतलब नहीं समझना, मतलब के लिए बाद में आलिम बनना पड़ता, वो मौलाना होते हैं।
99% पिनाजी, 99% मुसलमान Islam को समझते ही नहीं है, उनको पता ही नहीं Islam में क्या लिखा है। जैसे जैसे हमारे हाफिज साहब है, वैसे ही
चलिए साहिल, मैं चाहूंगी कि जब वो जब वो इतना बड़ा दिल
सिर्फ
सारे
रखे, एक
एक साहिल समझा और चला गया,
मुसलमानों का हाल है।
साहिल, साहिल उन्होंने,
और साहिल जब समझा तो सड़क पर चला गया।
हाँ,
अच्छा ठीक है
जो समझ जाता है वो
एक मजहब भी नहीं पसंद आया साहिल को,
ठीक है, एक मिनट सरवर साहब, साहिल,
इसमें से निकल जाता है हाफिज साहब।
सिर्फ साहिल ने ही समझा।
अरे साहिल एक मिनट सुनिए ना, हम इनकी रिस्पेक्ट करते हैं, इन्होंने बहुत ईमानदारी बरती।
जो स- हाँ ठीक,
देखिए ये कहने के लिए,
काश हिंदू धर्म पसंद कर लेते।
बिल्कुल बिल्कुल।
अरे साहिल भाई, इतनी सहिष्णुता, इतना
ये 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 आपको हिंदू धर्म बड़ा पसंद है हाफिज साहब, आपको हिंदू धर्म बड़ा पसंद है,
आप क्यों नहीं करते हो यार इतना?
सम्मान,
कोई खास कारण है क्या?
आप दिल से हिंदू हो चुके हो, आप दिल से हिंदू हो चुके हो, सनातनी बन जाइए आप।
अरे इतना समग्रता, व्यापकता, मैं ये ना इतना लिबरल, अरे मान जाते कम से कम।
एक एक सेकंड साहिल, हाँ
पता नहीं तुम तो
तो बन जाइए
आपको आपको हिंदू धर्म इतना अच्छा
मैंने बीच के
ना,
लगता है,
रह गए उस्ताद,
आपके पूर्वज भी तो
आपको हिंदू धर्म इतना
समझ में नहीं आओ, ex muslim लिखे
हिंदू थे, आप भी बन
अच्छा, एक सेकंड एक सेकंड
घूम रहे हो।
जाइए ना मौलाना,
साहिल, साहिल एक सेकंड, सरवर साहब आपको हिंदू धर्म इतना अच्छा लगता है
वो तो, वो तो गर्व से मैं कहता हूं, फख्र
बन जाइए,
क्या?
से, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पूर्वज हिंदू थे।
क्या? हम्म,
हैं? ये क्या हो गया? ये, ये, ये क्या सुन रहा हूं मैं?
तो आपको बनना
आप भी बन
ऑन
है क्या जो
जाइए।
रिकॉर्ड पचासों चैनल में कह चुका हूं, मेरे पूर्वज हिंदू थे।
इतनी तारीफ कर रहे हैं आप?
एक मिनट, तो आप सिर्फ कुरान से देना। आप सूरह बय्यिना, सूरह नंबर 98 आयत नंबर 6 क्या कहती है?
अरे मैं कहता हूं आपने कुरान को छोड़ दिया, अरे गीता को तो पकड़ लो मेरे उस्ताद,
इन्नल्लज़ीना कफरू मिन अहलिल किताबि वल मुशरिकीना फी नारि जहन्नम खालिदीना फीहा उलैका हुम शर्रुल बरिया।
अरे रामायण को तो पकड़ लो मेरे दोस्त।
ये आपके पूर्वज के बारे में कुरान कहता है कि वो वर्स्ट ऑफ क्रिएचर है और हमेशा हमेशा जहन्नम में जलेंगे।
हम्म। हाँ क्या एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
हाँ, क्या कहोगे?
कौन? कौन?
सूरह बय्यिना, सूरह बय्यिना, सूरह नंबर 98 आयत नंबर 6।
कौन? क्या? अरे बोलो पहले किसके बारे में सुना रहे हो तुम तिलावत करके? हम भी सुनाते हैं ना।
मुशरिकों के बारे में, काफिरों के बारे में, इन्नल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबि वल मुशरिकीना फ़ी नारि जहन्नम ख़ालिदीना फ़ीहा।
अरे वो पढ़ लिया, समझ लिया। वो काफिर किसको कहते हैं? हाँ ठीक है, सुन लिया।
मुशरिक किसको कहते हैं? जो मूर्ति पूजा करे, अल्लाह के साथ शिर्क करे।
हम्म हो गया। काफिर किसको कहते हैं?
आपके हिंदू जो है मूर्ति पूजा, आपके आपके जो पूर्वज है मूर्ति पूजा करते थे, कुरान कहता है कि वो वर्स्ट ऑफ क्रिएचर है।
हाँ हाँ ये काफिर काफिर के माने हैं ये।
आपको ये अच्छा लगता है आपके आपके पूर्वज के बारे में कोई ये कहे कि वो वर्स्ट ऑफ क्रिएचर है, हमेशा जहन्नम में जलाए जाएंगे?
अरे हमसे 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 साहिल हिंदी में बात करूंगा, अंग्रेजी भी मेरी बहुत कमजोर है।
इतना ही नहीं, यहाँ पे खत्म नहीं हुआ, आगे देखिए सूरह तौबा सूरह नंबर 9, सुनिए सूरह
नहीं, हिंदी नहीं, वो तो हिंदी बोल रहे हैं।
अरे फिर जवाब लोगे कि नहीं लोगे भाई?
तौबा,
आगे देखिए, मतलब तुम ही सुनाते रहोगे, आगे देखिए आगे देखिए।
हाँ दीजिए जवाब दीजिए।
जब तुम्हारा भरोसा कुरान पर नहीं, गीता पर नहीं, रामायण पर नहीं, बाइबल पर नहीं, गुरु ग्रंथ साहब पर नहीं, तो तुम आगे किसको दिखा रहे हो ये तो बताओ।
अच्छा रुकिए रुकिए, साहिल साहिल, सरवर साहब, सरवर साहब, मुझे आप कुरान की, आपने कुरान आपको कंठस्थ है ना,
हाँ।
मेरे मेरे उसका जवाब लीजिए पहले पिनाज जी, मेरी बात का जवाब लीजिए।
आप समझते हैं कुरान को, वो ये कह रहे हैं, इसका जवाब दे दीजिए। इन।
मैं नहीं बताऊंगा।